Modi 3.0, जी हां, लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज करने के बाद narendra modi लगातार तीसरी बार रविवार को प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू narendra modi को पद की शपथ दिलाएंगी। 9 जून को narendra modi शाम 7:15 पर शपथ लेंगे। राष्ट्रपति भवन में शपथ ग्रहण कार्यक्रम की तैयारियां जो है वो चल रही है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू प्रधानमंत्री के साथ साथ केंद्रीय मंत्री परिषद के सदस्यों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगी। बता दें कि शुक्रवार को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने narendra modi को नई सरकार के गठन का न्यौता दिया है। राष्ट्रपति ने Modi को दही चीनी खिलाकर नई सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया है। तो ये न्यौता प्रधानमंत्री के हाथों में, फिलहाल कार्यवाहक प्रधानमंत्री, लेकिन बहुत जल्द रविवार के बाद आप देखेंगे एक बार फिर से देश के प्रधानमंत्री narendra modi शपथ लेते हुए। दही चीनी खिलाने के समय की भी तस्वीर हमने आपको दिखाई, जहां राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दही चीनी मीठा खिलाया प्रधानमंत्री narendra modi को, क्योंकि किसी भी कार्य के शुरू होने के पहले मीठा खिलाना काफी शुभ माना जाता है और ऐसे में ये जो पल है काफी खास हो जाता है। तो कल तीसरी बार narendra modi प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। तो वहीं अब मंत्रिमंडल पर चर्चाओं का दौर शुरू हो गया है। शुक्रवार देर रात जेपी नड्डा के घर एनडीए नेताओं की बड़ी बैठक हुई। दूसरी तरफ शपथ ग्रहण समारोह को लेकर राष्ट्रपति भवन में तैयारियां तेज हो गई हैं। 7 से 8 हजार लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है, जिसमें विदेशी और देश के मशहूर हस्तियां भी शामिल होने हैं। ये तीन तस्वीरें, 9 जून को शपथ ग्रहण, मंत्रिमंडल पर चिंतन और राष्ट्रपति भवन में तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। शाम 7:15 पर पीएम शपथ लेंगे, narendra modi प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे और साथ ही कई मंत्री भी शपथ ले सकते हैं। और इसकी तैयारियां, इसके लिए चिंतन मंथन का जो सिलसिला है वो चल रहा है। मंत्रिमंडल पर चिंतन, जेपी नड्डा के आवास पर इस पर चर्चा हुई है। तो ये तीन तस्वीरें बेहद खास है और सबसे ज्यादा खास होगा रविवार की शाम। रविवार की शाम और इस शाम आप देखेंगे narendra modi को तीसरी बार शपथ लेते हुए। तो ये तीन तस्वीरें एक बार फिर से आपको लेकर जाते हैं 2014 में। 2014 के वक्त ही शाम 7:15 मिनट पर तीसरी बार क्योंकि प्रधानमंत्री शपथ लेने वाले हैं, तो इससे पहले 2019 और 2014 में भी उन्होंने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली थी। ये उस वक्त की तस्वीर है जब 2014 में पहली बार उन्होंने जो है शपथ ली थी और उस वक्त प्रणब मुखर्जी ने उन्हें शपथ दिलाई थी। 2019 की भी तस्वीर आप देख रहे हैं जब वो दूसरी बार प्रधानमंत्री बने और उस वक्त भी नजारा काफी ज्यादा दिलचस्प था। और इस बार 2024 की बात करें तो शाम 7:15 पर एक बार फिर से narendra modi प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगी। और साथ ही राजघाट भी जाएंगे narendra modi और यहां पर वो नमन करेंगे, बापू को श्रद्धांजलि देंगे और उसके बाद वो फिर रवाना होंगे शपथ ग्रहण के लिए। तो कल PM Modi सरकार के शपथ ग्रहण समारोह की सुरक्षा को फुल प्रूफ बनाने के लिए दिल्ली की ऐसी किलेबंदी कर दी गई है कि परिंदा भी पर ना मार सके। दिल्ली पुलिस ने 9 और 10 जून तक दिल्ली को नो फ्लाई जोन घोषित कर दिया है, यानी दिल्ली के आसमान में ड्रोन या कोई दूसरी चीज उड़ाने पूरी तरह से रोकी गई हैं। छोटे साइज के कुछ खास विमानों से लेकर गर्म हवा के गुब्बारे उड़ाने पर पाबंदी होगी। इसके साथ ही पैरा जंपिंग करने की भी मनाही रहने वाली है। कौन कौन शामिल होने वाला है शपथ ग्रहण में, ये जल्दी से आपको दिखा देते हैं। शपथ में विदेशी मेहमान होंगे प्रविंद जगन्नाथ पीएम मॉरिशस के मौजूद रहेंगे। इसके अलावा मोहम्मद मोइजू राष्ट्रपति मॉरिशस के मौजूद रहेंगे। विदेशी मेहमानों में शेख हसीना का नाम भी है जो कि बांग्लादेश की पीएम है, उनका भी नाम इसमें शामिल है। इसके अलावा राष्ट्रपति श्रीलंका के रानिल विक्रमसिंघे भी मौजूद रहेंगे। ये विदेशी मेहमान प्रधानमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे। नेपाल के पीएम पुष्प कुमार डहल भी मौजूद रहेंगे। भूटान नरेश के वांगचुक जिग्मे खेसर वांगचुक मौजूद रहेंगे। इसके अलावा सेलिश के अहमद अफीक उपराष्ट्रपति मौजूद रहेंगे। तो ये वो खास मेहमान है जो प्रधानमंत्री के शपथ ग्रहण में शामिल होंगे। राष्ट्रपति भवन को सजा दिया जा रहा है, विदेशी मेहमानों के स्वागत के लिए तैयारियां की गई हैं और साथ ही सुरक्षा के लिहाज से ऐसी किलेबंदी की गई है कि परिंदा भी पर ना मार पाए। 9 और 10 जून नो फ्लाई जोन घोषित किया गया है। राजधानी में किसी भी तरह की चीजें आपको आसमान में उड़ती नजर नहीं आएंगी। ये सुरक्षा के लिहाज से इंतजाम किए गए हैं। और दूसरी बड़ी चीज ये कि देखिए तमाम जो अहम अतिथि है, खास अतिथि, विशेष मेहमान जो है वो शामिल होंगे। narendra modi तो शपथ लेंगे ही प्रधानमंत्री पद की, और साथ ही कई मंत्री भी ऐसे हैं जो शपथ ले सकते हैं Modi 3.0 में। तो ये बहुत ही खास पल होगा, ऐतिहासिक पल, जब कोई एक चेहरा तीसरे बार प्रधानमंत्री की शपथ लेता नजर आएगा। 2014, 2019, 2024 में narendra modi और अब खबर भोपाल से है, जहां वीआईपी रोड पर स्टंटबाजी का मामला सामने आया है। चलती कार पर सवार होकर डांस करते कुछ लोग नजर आए हैं। शराब के नशे में सड़क पर स्टंटबाजी और तेज रफ्तार कार की छत पर यह स्टंटबाजी की गई है। देर रात 3 बजे युवकों ने स्टंटबाजी की है। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। अब देखिए, इस तस्वीर को देखने के बाद सवाल यह है कि कानून प्रशासन का कोई खौफ नहीं, नियम से कोई लेना देना नहीं कि आखिर सड़कों पर जब रफ्तार भरते हैं तो कोई नियम नाम की भी चीज होती है। इन युवाओं को इस तरह की चीजों से कोई लेना देना नहीं है। ऐसे में शराब पीकर अपनी जान को हथेली में रखकर ये स्टंट करते नजर आ रहे हैं। देखिए वीडियो। शैलेंद्र भदौरिया संवाददाता साथ जुड़ गए हैं। शैलेंद्र, आखिर इतनी लापरवाही सड़कों पर क्यों?
हाँ देखिए, बिल्कुल सवाल पुलिस के कार्य प्रणाली पर खड़ा होता है। जिस तरीके से पुलिस रात्रि में कॉम्बिंग गश्त की बात करती है लगातार, जो खासकर जो वीआईपी मूवमेंट वाले इलाके हैं या जो जिन इलाकों में लोगों का रात में मूवमेंट रहता है उन इलाकों में लगातार गश्ती की बात कही जाती है, लेकिन लगातार वीआईपी रोड से इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं। ये कोई पहला वीडियो नहीं है जो स्टंट का सामने आया, उसके पहले भी लगातार चाहे बाइक से स्टंट हो, साइकिल का स्टंट हो या फिर चलती कार का स्टंट जो है वो लगातार इस तरीके के सामने आ रहा है। और यही देखिए वीडियो पूरा रात को तकरीबन 3 बजे का बताया जा रहा है और ये सारे युवक जो थे वो नशे में धुत थे और ये गाना बजाते हुए कार की छत पर जो है वो डांस करते नजर आ रहे थे। तो ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। उसके बाद पुलिस इस गाड़ी के नंबर के आधार पर आरोपियों की तलाश में भी जुट गई है। लेकिन सवाल जो है वो लगातार पुलिस की कार्यप्रणाली पर खड़े हो रहे हैं कि जिस तरीके से लगातार गश्त की बात कही जाती है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर ये लोग इस तरह से स्टंट करते हैं तो न केवल इनकी जान पर बनाती है बल्कि आसपास से जो लोग गुजर रहे होते हैं उनकी भी जान को खतरा हो सकता है। जी।
बहुत शुक्रिया शैलेंद्र जानकारी साझा करने के लिए। रायसेन से खबर, जहां अनियंत्रित होकर एक शराब से भरा ट्रक पलट गया। अंग्रेजी शराब लेकर धार से सागर जा रहा था ये ट्रक, डिवाइडर से भी टकराया है। ड्राइवर को चोट आई है, अस्पताल में भर्ती ड्राइवर को किया गया। कोशियारी गांव के पास ये ट्रक पलटा है और अब देखिए कैसे बुरे तरीके से ये जो ट्रक है वो रायसेन में पलटा, धार से सागर जा रहा था। काफी ज्यादा नुकसान और ड्राइवर को भी चोट आई है। पन्ना जिला अस्पताल की एक बड़ी लापरवाही सामने आई है, जिसमें कि रेप पीड़ित 2 नाबालिग बच्चों के परीक्षण के लिए भटकना पड़ा है। अमानगंज थाना पुलिस रेप पीड़ित बच्चियों की जांच के लिए जिला अस्पताल लेकर पहुंची थी, जहां बच्चियों के परिजन जांच करवाने के लिए अस्पताल में इधर से उधर भटकते रहे, लेकिन परीक्षण नहीं किया गया। पीड़ित बच्चियां और उनके परिजन देर रात से लेकर अगले दिन दोपहर तक अस्पताल में जांच करवाने के लिए चक्कर काटते रहे, जिसके बाद अमानगंज थाना प्रभारी ने मामले की सूचना एसपी को दी है और एसपी ने कलेक्टर को मामले की जानकारी दी, जिसके बाद कलेक्टर के निर्देश के बाद दोनों बच्चियों का परीक्षण हो सका। ये रेप पीड़िता हैं जिन्हें तरसना पड़ रहा है टेस्टिंग के लिए और पूरा एक दिन इन्होंने इंतजार किया, बच्चियों को भटकाया गया। हालांकि इस पर फौरन से जब संज्ञान लिया गया तो फिर जाकर टेस्टिंग हुई।
को मेडिकल कराने का प्रयास किया उनका, किंतु कुछ इशू होने के कारण कल शाम को मेडिकल नहीं हो पाया। डॉक्टर्स की अनुपलब्धि थी या जो भी, और कहा गया था कि आज सुबह मेडिकल होगा। तो आज सुबह जब लेके पहुंचे तो उसके बाद भी काफ़ी समय लग गया। काफ़ी समय लग गया कि डॉक्टर्स ही नहीं मिल पाए मेडिकल कराने के लिए, एमएलसी कराने के लिए, जिस कारण बच्चों का एमएलसी कराने में देरी हुई। और इसके बाद कलेक्टर साहब से चर्चा की गई तो उन्होंने कार्रवाई कराते हुए डॉक्टर उपलब्ध कराए।
संजय तिवारी संवाददाता साथ जुड़ गए हैं। संजय, इस तरह की परिस्थितियों के लिए क्यों नहीं प्रायोरिटी पे जांच होती है और अगर नहीं हो रही तो इसका जिम्मेदार कौन?
निश्चित रूप से मैं आपको बता दूं, पन्ना जिला चिकित्सालय का ये आलम आज से नहीं वर्षों से चला आ रहा है। यहाँ पर कहने के लिए तो जिला चिकित्सालय ट्रामा सेंटर है, लेकिन यहाँ पर डॉक्टरों की कमी महसूस की जाती है। डॉक्टर के पद रिक्त पड़े हुए 40 डॉक्टरों में से महज मैं आपको बता दूं एक दर्जन से भी कम डॉक्टर यहाँ पर मौजूद है। यही कारण है कि गर्मी का सीजन चल रहा है, बीमारियां बढ़ी हुई हैं, तो डॉक्टर्स का बहाना यह है कि हम मरीज देखें या ये जो सरकारी एमएलसी है, जो कि एक कानूनी प्रक्रिया होती है, जब किसी पीड़िता के साथ में इस तरीके की घटना घटित होती है तो उसे एमएलसी करानी होती है। एमएलसी पुलिस के द्वारा कराई जाती है, मेडिकल कराया जाता है। लेकिन जैसा कि आपने दर्शकों को बताया कि ये दो बच्चियां हैं जो कि नाबालिग थीं और सरेआम जिला चिकित्सालय में एक दिन व्यतीत करने के बाद भी उनकी एमएलसी नहीं हुई। और यहाँ पर जो एसपी है साई कृष्ण थोटा, जब उन्होंने संज्ञान लिया और उन्होंने कलेक्टर को बोला, कलेक्टर सुरेश कुमार ने सीएमएचओ को आदेशित किया, तो सीएमएचओ ने फिर किसी तरीके से, जैसा कि एसपी साहब ने बताया कि किसी तरह से इन बच्चियों की एमएलसी हो पाई। इसकी जिम्मेदारी की जहां तक बात करूं तो जिला चिकित्सालय ही नहीं बल्कि मध्य प्रदेश शासन स्वास्थ्य विभाग इसका मुख्य दोषी ठहराया जा सकता है। जी।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया संजय जानकारी साझा करने के लिए।
Damoh railway station पर मासूम की हत्या का मामला सामने आया है। युवक ने 2.5 माह के मासूम को पीटा। दिल्ली से मजदूरी करके लौटा था लेखराम का परिवार। युवक ने 2.5 माह के मासूम की पिटाई की। मजदूर लेखराम ने पुलिस से मदद मांगी थी। सीसीटीवी फुटेज खंगाल रही है पुलिस। संदिग्ध व्यक्ति की फोटो भी सामने आ चुकी है और अब जो है इस मामले में जांच को और भी तेजी से आगे बढ़ाया जाएगा और फिर जल्द कार्रवाई की बात पुलिस करते नजर आ रही है।
बच्चे की तबीयत गड़बड़ गड़बड़ हो गई थी, इसमें आ रहा था घरे आ रहा था, दिल्ली से घरे आ रहा था। सो यहाँ आ गया दमोह आया तो दमोह में तबीयत ज़्यादा गड़बड़ हो गई इसकी। सो मैंने सोचा कि यहीं इलाज करा लूँ इसका। इसका सूख रहा था बच्चे का गला, सो मैंने उसको पिवाया पानी यहीं बैठा रखे, मैंने पिवाया पानी। फिर मैंने सोचा कि फ़ोन लगा लूँ छोटा भाई के कि बता दूँ कि मैंने हॉस्पिटल में भर्ती कर दिया उसको, यहीं भर्ती कर लेता हूँ। फिर इतने में सोचा कि मैंने ऐसा दूर लगाया मैंने फ़ोन, इतने में कोई आदमी आया, वो छोटे से बच्चे को मारने लगा, 3-4 लपाड़ा उसको मारा और उसको भी, मेरी बीवी को भी मारा, मैं बचाने गया मेरे को भी मारा, मेरे को कुछ मारने नहीं मिला। जिन्होंने उठाया ईंट मीट जो भाग गया। और वो वहाँ सब पुलिस वाले खड़े थे, उनसे बोला मैंने सर जी मार रहे हैं, तो सर जी कुछ नहीं बोल रहा, सर जी कह रहा बहन जा बच्चा मर गया तुम क्या घर ले जाती।
स्टेशन में उतरे तो हमने ये वहाँ पे बैठे मेन गेट पर, पानी पिला रहे थे बच्चा को, गला सूख गया था। तो पता नहीं वो किसने आया, हम पानी पिला रहे थे अचानक उसने मारा है, हमको मारा है, हमारे पति को मारा है।
अनूपपुर के फुनगा में बिजली की लाइन ठीक कर रहे लाइनमैन को करंट लग गया। बता दें कि लाइनमैन 11 केवी बिजली की लाइन ठीक कर रहा था, तभी अचानक तार में करंट आने से लाइनमैन को करंट का झटका लगा और लाइनमैन खंबे से नीचे गिर गया। गंभीर अवस्था में लाइनमैन को अस्पताल ले जाया गया है, जहां प्राथमिक उपचार के बाद लाइनमैन को अनूपपुर भेज दिया गया है।
तो मुझे लगा जम्पर काट लें तो ट्रांसफार्मर लगाना आसान रहेगा, पूरा परमिट नहीं लेना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बात करके और परमिट लिए, पर परमिट हो नहीं पाया था, मैं चढ़ गया और मैं उल्टा हाथ जैसे मारा, मेरा हाथ खींच लिया और आगे बढ़ आग लग गई।
हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म।
मैं जब तक बेहोश नहीं हुआ वहाँ पर नहीं, तब तक वो छोड़ा नहीं, फिर मैं नीचे गिर गया।
वो एक आउटसोर्स अर्धकुशल श्रेणी का कर्मचारी है जो कि डीजी नकरानी के अधीन कार्यरत है। प्राप्त जानकारी के अनुसार उसने 11 केवी पसला फीडर में कार्य करने के दौरान 11 केवी लाइन में करंट लगने से, करंट के चपेट में आने से वो मूर्छित होकर नीचे गिर गया, जिससे गंभीर चोटें आई है और तत्काल।
बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आगे भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।